विल्कम टू दे चैनल, अर्बी फंटसे 7, आज की सुड़ी में हम बात करने वाले हैं, इन बे लिक का जो मैच कहले जाने वाला है, गुल्डन स्टेट वारियस वसेस लॉस अंजली क्रिपर्स की बीच में, वीडियो पे आगी बढ़ने से पहले लाइनप में कोई भी अगर अग्सपेक्टेड चेंजस हुए, तो फाइनल टेम और फाइनल अपडेट के लिए टेलिग्राम जानल जोईन कर लेना, जिसके लिंक मैंने आपको अल्डर देख कर रहे कि कमेंट बॉक्स में, कुछ नहीं करना है, लिंक पर क्लिक करकर आप सेदर सेदा टेलिग्राम जान फाइनल से लिए आपको खेलना है, फिर नहीं खेलना है, या आपके उपर डेपेंडेंट रहेंगा, मैं मेरे टीम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करूँगा, और प्लस मैं आपको इस वीडियो में लाइनप भी प्रोवाइड करूँगा, जहापर आप दोनों टीम के तरफ से starter कितना time खेल सकते हैं और bench player कितना time कहल सकते हैं यह आपको पता चलेंगा सिदा सिदा आप proto wire पर आपको एक team के lineup मिल जाएंगी Los Angeles Clippers से यहाँ पर देख सकते हो आप starter और जो bench player है वो कितना time कहलेंगे लेकिन अगर यहाँ पर आपको golden state warriors के projected मिलने से अगर देखना है तो उसके लिए आपको premium paid करना पड़ेंगा जो premium मैंने अल्डरी पेर किया तो आपको paid करने की जरूरत नहीं free में आप कहाँ पर यह lineup देख सकते हो यहाँ पर इसका screenshot भी निकाल कर ले लेना जोमीन करकर भी मैंने आपको दिखा है यह screenshot आप ले सकते हो और इस सेफ़र के लिए एक like तो बनता है free में आपको यह मिलडा है तो उसके लिए क्या पर like जरूर करते ना बात करेंगे आज के माचस के बारे में सबसे पहले दोनों टिम में comparison अगर comparison करेंगे दोनों टिम की बिच में गोल्डन स्टेट वारियस बहुत ज्यादा strong टीम है एस computer आप लॉस अंजल क्लिपर्स क्योंकि यह टीम all unit इनका यह आप डिफेंस ट्रॉंग है और सबसे जो strong है इनका offense strength 3.2 shooter इनके पास बहुत है तो easily आप पर यह match आज का match आपको golden state वारियस फिन करते हैं देखने को मिल सकते है लॉस अंजल क्लिपर्स अच्छी टीम है लेकिन इतने अच्छी ने की golden state वारियस को हरा सके इवन यह टीम अपने home में के लिड़ है दोनों टीम की रहेंगी वह रहेंगी जैम सारडन और उसिक सासा आपर पोवेल इन दोनों प्लेयर के उफर फोकस रख लेना जब तक लिए और आते नहीं तब तक इन दोनों प्लेयर का रोल आफेस पे बहुत जादा important रहेंगा और थर्ड जो important प्लेयर है वह आपर जुबैक इन तीनों क इस गिर्द आप पर पिछले दोनों मैचस में यह टीम चलिए तो आपर स्माल लिक के लिए यह तिनों प्लेयर आपके लिए बहुत जादा important रहेंगे जो कि start करेंगे जुबैक का performance देख सकते हो point reward दोनों से आया था जैम सारडन ने performance जया था और सबसे अच्छा performance हो आया थ आपरे टिम dependent है तो यही तिनों प्लेयर है जो कि आपको मैचस में चौर्स लेते हो देखनों को मिलेंगे बाकि जो दो स्टार्टर रहेंगे डेरिक जॉन जुनियॉर और उसिकसासा तेरेंस पना यह आपके लिए ग्रैंड लिक पीक रहेंगे स्माल लिक में भी आप ट्रा पीसेंड सा टाइम बैंच से कहलेंगे अगर इसमें किसी को ट्राय करना है तो आप यापर कॉफी की साथ जा सकते हो जोकि आपर शुटिंगे अच्छे प्ले रहें और लोग रियृत में भी आपको मिलेंगे साथ क्रेडिट में अबडिबल हो जाएंगे तो कॉफी का आप त्राइक कर लिना यह हुआ लução दोस्टेट लिपस की तरफ से स्ट्विपस के बारे में अगर बात करें तो सेम स्тवर्ट कडिकर संक करते हैं प्रट गारंची अर्ड़ फूजिन से ऑन्रु विगन स्ट्व दी देखन को में एंडियु लेंगे डावर गार्ड पोजिशन वाले यानि जो अच्छे शूटर है वो है आप पर करें और एड्रो वेकिन्स स्माल फार्ड और पोजिशन और पावर फार्ड पोजिशन इनकी स्ट्रॉंग है डी गिरिन और कॉमिंग आपको कहलते देखने को मिलेंगे और सेंटर पोजिशन से टेरिं जैक्सन ये आपको कहलते देखने को मिलेंगे उसके बाद जो सेंटर ही ये थोड़ी से आपर इनकी विखने से तो ये करते क्या है जब जब आपर ये शूटिंग में थोड़ा सा पीछे चलते है तो आपर इस प्लेयर को सब्सुटूट करकर ये बैंच से इनके बेस्ट प्लेयर बड़ी हीड जैसे प्लेयर या फिर आप कह सकते हो ब्रैंडेन जैसे प्लेयर इनको आपर ये लाते है जो कि आपने से लिखने प्लेयर है और डिफेंस भी अच्छा कर लेते है तो बागी इस player को कम time मिलने के reason यह है कि आपर इनके पास already दो अच्छे defensive player है starting line-up है कुमिंगा और डिग्रीन इनका defense अच्छा है जो कि front goal से कहलते है उसके बाद यह थोड़ा से आपर अपनी shooting strength को बढ़ाते है जिसमें से आपर branding को लाते है बड़ी hit को लाज ले थे तो यह दोने इस player की यह दोने इस team की अच्छे आपर बैंच player है और दोनों को आप grand league में try कर सकते हो small league के लिए करिये का चीपी करेंगे address बहुत अचीपी क लग रहे है even last matches में दोनों matches में performance आया था जोनातों को मिंगा पिछले दोनों matches में performance आया ने प्लेयर स्टार लेवल का प्लेयर है upcoming start player है और रिसको यहापर आप आज के मैचस में लेने का रिसक ले सकते हो क्योंकि दोनों पिछले matches में performance आया ने इस player की तरफ से performance आता हो आपको देखनों को मिलेंगा डिगरीन defensively बहुत आचा performance आता है point rebound assist तीनों सक्षन से जब जब आप यह available रहेंगे court पर तब आपको performance देते हो देखनों के पलेंगे दोनों के credit थोड़े से high training child junior as a credit से और आप try कर सकतो time थोड़े सा मिलता है लेकिन कभी-कभी इतने टाइम में भी बहुत आचा performance लेकर चले जाते है और अगर आपको किसी को try करना है बैंसे तो दो बहुत अच्छी पीक है जो कि आप पर ब्रेंडर और बड़ी ही दोनों टेन के credit के player है लेकिन performance भी उस लेवल का है उसके बाद Kylie Anderson इस ले प्लेयर का भी कुछ matches में performance आया पिछले दोनों matches में more than 20 points हर एक matches में आप और इनों ने देए fantasy point तो यहाँ पर इनको भी आप अपने टीम में रख सकते हो और बागी match one side ले हो जाएंगा मज़े सो मोली जैसे player milton जैसे player और GP2 जैसे player या फिर के लोनी जैसे player जो कि आपको अच्छा time खेलता देखने को मिलेंगा और अगर आपको grand league में किसी पर focus कर ले रहा है तो कि यहाँ लोनी इस पर focus कर लेना क्योंकि सामने वाले टिम में रह इसके बागी ओहराल दोनों टीम के तरफ से starting lineup शेयर कर देए अभिया पर जो मेरी small league के team बनेंगी वो team भी मैं आपको दिखा देते हूं लास अंजल के पर से तीन important player है जो कि regularly performance दे रहे जैम सारडन पोवेल और सेंटर पोजन से तो जूबैक तो इन तीनों player को मैंने अपने rebound or assist के comparison में बाकि इन तीनों player को लिया तो थोड़ा सा credit उचोंगा उसके चलते आपर मैंने drop करने का risk लिया है stephen curry पर देखे stephen curry को drop करने का risk इसले भी लिया है क्योंकि आपर जितना point stephen curry देकर चली जा रहे उतना point Andrew विगिंस बड़ी hits देसे player है आपर band से आकर देकर चली ज अगर आप चाहू तो जैम सार्टन की जगह पर आप अपने team में stephen curry को रख सकते हो क्योंकि वह आपर वो team strong है लेकिन हुआ क्या है पिछले दोन मैचस फ़न साइड हे लिए आपर इस team ने win के उसके चलते starter को कम time मिला है और band से आपर इन्होंने बहुत सारे player को time दिया है य यही reason है कि आप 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 पर थोड़ा सा रिस्क के ले सकते हो जैम सार्टन इनको pick कर कर के लिए को captain बना जेना वाइस captain ऑफ संची के लिए आपके बाद जो बैक बहुत आचे player है point rebound यह इंकी स्टेंट से point और assist यह इंकी स्टेंट से तो हर वक्त आपको point देते हो यह play दोन rebound rebound दोनों सेक्सें से आपको performance देते हो देखनों को मिलेंगे credit to shoot होने वाला है तो डिगरिंग को drop किया डिगरिंग की जगापर मैंने काईली एंटरसन को try किया है जो के खेलेंगे बैंस से यह भी आपर आपको rebound और point दोनों सेक्सें से परफर्फर्म देंगे और कभी-कभी still और block भी इनके तरफ से अच्छे खासे आ जाते तिनकों मैंने अपने टीम में रखा है उसके बाद जो आपर ब्रेंडर ने इनको टीम में रखा है बड़ी हिल का performance आप देख लेना पिछले दोनों मैचेस में अच्छा लास्ट मैचेस में 40 फ्लस fantasy point देखर चले गे तो और और देखिंगे तो शुटिंग अच्छे लेकिन ज्यादा options इनके पास शुटिंग के लिए अविलेबल नहीं यही दोनों प्लेयरे जो शुटिंग अच्छे कर लेते उसके बाद कुमिंगा कि शुटिंग अच्छे रहे थे अगर यापर starting lineup में थोड़े से पीछे चल starting में यह आपर point पर तो यह आपर Jackson Davis की जगहा पर यह Brandon को ला लेते या फिर बड़ी हीड को जैसे प्लेयर को ला लेते जो कि आपर शुटिंग अच्छे कर लेते तो फिलाल यह आपर overall यह मेरी Devote Rebellion team mostly final team में captain जो रहेंगे James Salern, wise captain जो रहेंगे Zubak इस team की तरफ से तीनों important player ले लिए और इस team की तरफ से जो अच्छे player है जो की performance कर सकते है आज कमासे में उनको ले लिया है, overall जो bench player है आपर मैंने ले ब्रैंडों को लिया है, बड़ी hit को लिया है, और Kylie Anderson, तीन bench player को फिर्फरेंच दिया है, और तिनों ऐसे player है जो की bench से अच्छा time केलेंगे, overall जितन दिनों के लिए भी final रहेंगे, hope guys you have to like this video, if you have then please do not forget to like, share and subscribe, thank you for watching